हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स की यूटूब एच्चुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है, आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे, काइमोरल फॉर्ट टेबलेट्स के बारे में, तो हम सिखेंगे ये टे इंडिकेशन्स को सिखेंगे डिटेल में, तो एक्सवर्ट लेक्चर बायमर सर, असिस्टम प्रॉफेसर और फार्मरोक्स, थैंक यू फार्मरोक्स फेमिली अपडेटेट रही है, फार्मरोक्स के साथ, एक्सेस करिये स्टडी माट्रियल, टेस्ट सीरीज और वीडियो ले और वो भी काफी सरेल वासा में, एक साल तक अफॉर्डिबल प्राइस के अंदर, फार्मरोक्स के मोबाइल अप्लिकेशन के उपर, कि जो एंडूइड अप्लिकेशन है, गूगल प्ले स्टार पे, एपल आइफ़ोन एफ़े, एप स्टार पे, लिंक आपको डिस्क्रिप् बॉक्स में दे दी है, तो अब समझते हैं, काइमोरल फॉर्ड टैबलेट्स के बारे में, तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है, कि जिसको हम कह सकते हैं, एनलजेसिक्स, एंड इसके अंदर जो है वो एंजाइम्स आये है, कि जब ये टैबलेट बनाए जादे तो उसके मैनिफेक्चर्स के हम बात करें, तो टॉर्रेंट फार्मसेटिकल ये टैबलेट को जो है वो मैनिफेक्चर करता है, टॉर्रेंट फार्मसेटिकल के बारे में समझे, तो ये एक इंडियन मल्टिनेशनल फार्मसेटिकल कंपनी है, कि जिसके ओनर है टॉर्रेंट ग्रूप औ अंदर गुजरात तो यह जो फार्मा कम्पनिय उसको प्रमोट की गई बाई यूएन महिता के सरवात में यह जो थी एज़ ट्रेनिटी लेबरेटरिस के नाम से था और उसके बाद उसको रिनेम करके टॉरेंट फार्मसोटिकल से इसा नाम दिये गए कि यहाँ पे आप देख सकते है कि टॉरेंट फार्मसोटिकल उसके मैनुफेक्चर है तो यहाँ पे आप प्रॉपर अब उसकी लेबल की हम स्टडी करते है सबसे पहले तो यहाँ पे लिखा है आरेक्स मलब कि यह एक प्रिस्क्रिप्शन बेज मेडिकेशन है और साथ उसाथ यह रेड लाइन भी का मतलब होता है कि यह प्रिस्क्रिप्शन बेज मेडिकेशन है और सीडूल एच के अंदर यह मैडिकेशन आथा कि यह तेबलेट का जो लेबल है उसके पीछे यहाँ पर वॉर्निंग लिखे हुई है तो यह वर्निंग इसका मतलब यह है कि यह मैडिकेशन को जब आपको जया रिटेल के अंदर बेचना है तो proper RX लगता है मतल़Sły prescription लगता है और RX only medication जो है इसको हम कहते है और proper prescription के साथ ही आप उसको retail में बेच सकते हैं फिर बाकी उसकी storage condition में देखे तो ये tablet को आपको 25 degree या फिर उससे कम temperature के आसपास जो है वो store करना है dry place पे रखना है एंड बच्चों से ये medication को दूर रखनी है फिर यहाँ पे लिखा है कि anti-read coated ये tablet है कि जिसके अंदर trypsin और chemo trypsins जो enzyme से सुझके एक लाख जितने armor units जो है वो present है और torrent pharmaceutical जो है वो इसके manufacture के यहाँ पे लिखा है कि torrent pharmaceutical limited और यहाँ पे आरेक्स देख सकते हैं आपकी जो prescription based medication का जो तरे काइमोरल फॉर्ट जो है उसका brand name है डूसस के अंदर देखो तो यहाँ पे लिखा है कि डूसस पर दे डाइरेक्टेर बाई physician तो अग आगे समझते हैं trypsin और काइमो trypsin के बारे में तो what is trypsin और काइमो trypsin तो यह दोनों जो है वो proteolytic enzyme है और यह oral proteolytic enzymes कहें जाते कि जो औरल ही लिए जाते हैं खासकर अलग-अलग disease and disorders के treatment में तो यही enzymes को यूस किया है यह tablet के manufacture में कि जिसका brand नेम है काइमोरल for tablet तो यह medication या फिर यह जो enzymes क्या करते हैं reduce करते हैं inflammation के symptoms और साथो साथ जो pain होता है और जो sojourn होती है तो वो symptoms को वो कम करता है reduce करता है कि जिसके करन ऐसे सभी medical conditions के जिसके अंदर center में susion है pain है and swelling है तो उसको यह कम करता है और यह क्या करता है fast करता है recovery कि जो acute tissue injuries होती है या फिर आपके body के अंदर किसे tissue के अंदर injury होती है तो उसके बाद उसका faster जब healing होना और जो inflammation वह होती है उसको भी कम करने के लिए काफी useful सा भीत होते है और इनके पास खासकर NL जैसे के anti-inflammatory reaction रहती है हमारी body के उपर तो trypsin and chymotrypsins के हम activity देखे तो उनके पास अलग-अलग 5 ऐसी activities है जैसे कि एक anti-inflammatory reaction है उनके पास कि जो reduce करता है inflammation दूसरी हम देखे तो anti-idematous activity उनके पास है कि जो inflammation को कम करने में help करता है तीसरी activity हम देखे तो fibrinolytic के तोर पे भी ये काम करते हैं जो prevent करवाते हैं blood clots को चौथा उनका एक role देखे तो वो antioxidant के तोर पे काम करके oxidation की जो process होती है वो inhibit करवाते हैं उनको रोकते हैं और पांच बाँ देखे तो analgesic activity है कि जिसको कहा जाता है कि जो pain relievers का काम करती है reduce करती है pain को जो दर्द वगेरा होता है उसको कम करने वाली ये medicine या फिर ऐसा enzyme हम कह सकते हैं तो ये enzyme के पास ये 5 अलग-अलग activities है कि जिसको utilization करके हम अलग-अलग conditions के treatment कर सकते हैं तो working के बारे में समझें तो ये enzymes किस तरह से काम करते हैं तो ये proteolytic enzyme है और proteolytic enzymes का मतलब ये होता है कि ये enzymes क्या करते है breakdown करते है protein को कि जो protein का जो एक बड़ा molecule होता है उसको breakdown करेंगे उसको तोड़ देंगे और उसके छोटे-छोटे small fragments के अंदर उनको convert कर देते हैं तो इस तरह से ये अपना काम करता है special की जो proteolytic enzyme के तौर पे उसकी activity है तो उसका पूरा process flow समझे कि किस तरह से वो आपकी सूजन कम करेगा तो सबसे पहले यहाँ पे जो point है वो समझे कि उसने क्या किया enzyme ने breakdown कर दिया protein का small components के अंदर कि जो protein का giant molecule था उसको छोटे-छोटे small components के अंदर उसने जो है वो transfer कर दिया convert कर दिया उनका breakdown करके फिर यह जो small components तैयार हुए protein के वो कहाँ पे जाएंगे तो वो जाएंगे हमारे blood के अंदर और आगे absorption उनका होगा कि जो blood के अंदर आ जाएंगे और blood के तुरू फिर आगे उनका absorption होगा absorption होने के बाद क्या होगा यह जो protein है increase करेंगे blood supply कि जहाँ पे आपको susan वगेरा होई थी या फिर जहाँ पे आपको pain वगेरा हो रहा है तो वो affected area में कि समझे कि यहाँ पे आप देखो कि बाजू के diagram के अंदर जो हम यहाँ पे देख रहे कि यहाँ पे इस जगा पे हम देख सकते है swelling जो है वो देख करवाएंगे अब यहाँ पे blood supply समझे कि increase होता है तो दिरे दिरे यह condition जैसे यह वाले leg में है उस तरह से condition होती जाएगी और यह जो swelling है वो कम होगी तो simply concept यह है कि यह medication करती है protein को breakdown करती है small components के अंदर जो protein break हुआ वो blood के अंदर जाता है blood के अंदर जाने के बाद उसका absorption होत है जो small fragments के अंदर उसका breakdown हुआ है वो affected area पे कि यहाँ पे affect हुई है यहाँ पे सूजन आपको देखने होगी बिलते तो यह area पे जो हमारे blood का circulation होता है वो करवाता है increase के जिससे सूजन जो है वो दिरे दिरे कम हो जाती है तो जब कोई person यह medication लेता है तो उसका swelling मतलब कि जो स सूजन के कारण होने वाले जो symptoms के समझे के आपको दर्द वगेरा होता है pain होता है तो वो कम होता है तो basic use समझे तो यह medication करती है खासकर use की जाती है और treatment के अंदर pain के pain relief के तौर पे भी आप उसको use कर सकते है और उसके इलाज में भी कि समझे कि इस तरह से आपके body के अंदर सूजन्स देखने को मिल रही है और उसके current pain हो रहा है तो वो कम करेगा swelling कम करेगा कि swelling की treatment में use की जाती है फिर अगर कोई surgery हुई है और surgery या फिर जो operations होते है उसके बाद आपके body के अंदर pain रहता है कोई ऐसे सूजन देखने को मिलते है तो वो भी यह कम करेगा और उसके इ describe की जाती है और surgery या फिर कोई injury के बाद आपको pain हो रहा है तो उसमें से relief पाने के लिए reduce करने के लिए inflammation और healing of post-operative wound मतलब कि जब कोई operation वगेरा होता है और operation के बाद कोई ऐसे injury हो जाती है कोई ऐसे traumas के condition आती है और जो wound वगेरा होते तो उनके faster healing के लिए कि वो जल्दी से जो गाव होते है वो रूज जाए अच्छे से और गाव के रूजने की जो process होती है जो kriya है वो काफी fast हो और जल्दी से patient recover हो जाए तो उसके लिए भी ये medication जो है वो use की जाती है तो इस तरह से आप देखो के कोई injury हुई है और injury के बाद वहाँ पे दर्द हो रहा है इस तरह से body में अलग-अलग parts पे आपको pain और दर्द हो रहा है कोई surgery या फिर trauma के बाद या फिर या से कोई injury के बाद भी आपको pain हो रहा है तो इस अभी condition में use की जाते है अब जानते है कि उसके prescription कौन से अलग-अलग medical condition मे लिखे जाते हैं तो सबसे पहले ऐसी सभी medical conditions के जिनके अंदर center में एक pain आता है और दूसरा inflammation की जहाँ पे ये दो conditions इंजॉल होती है वो सभी medical condition में prescribe की जाते है जैसे की hematomas के condition के जहाँ पे blood जो है वो clot होता है और swelling होती है अमारे body के tissues के अंदर तो आगे जो हमने देखा कि जो blood clot होने से ये medication prevent करती है और साथ हो साथ ये क्या करता है सूजन कम करती है तो hematomas के जो patient होते हैं उनको भी ये tablet prescribe की जाती है second edema, edema मतलब कि inflammation surgeon कि आपके gums मतलब कि आपके मसुडों के अंदर दातों में दर्ध हो रहा है और उसका region वहाँ पे सूजन हुई है तो antibiotics के साथ कई बार ये medication जो वो prescribe की जाती है तिसरी condition post surgical trauma and injury कि surgery के बाद कोई trauma और injury हुई है तो उसके इलाज में भी use की जाती है कि उसके क उसवक्त ये medication useful साबित हो सकते है फिर post hysterectomy healing मतलब कि आपको faster healing लानी है कि जब कोई uterus removal का operation किया गया है या फिर cesarean हुआ है women's के अंदर कि जो बच्चे दाने के जो निकालने के जो हम बात करते है गरबा से जो निकाला जाता है surgery वगरा करके या फिर c-section delivery होती है जो cesarean जो कहा जाता है तो उसके बाद जो अगर आपको faster healing प्रोवाइड करनी है तो faster healing के लिए यह काइमोरल फॉर्ट के जो टैबलेट जो यूज की जाती है फिर जो PID की जो हम condition करते कि जिसके अंदर जो Susan है वो कम करने के लिए भी pelvic inflammatory disease के अंदर ये यूज की जाता है छटा हम द body की organs के अंदर के कुछ organs के अंदर कई बार ऐसा होता कि कोई injury के करान या फिर कोई ऐसे medical condition के करान वहाँ के जो cell होते है वो dead हो जाते है कि जिसको medical term में कहा जाता है necrotic tissue तो वो necrotic tissue के treatment के कि वहाँ पे उस जेगा पे फिर से blood circulation हो हो जाए और नए skin वहाँ पे develop हो वहाँ पे cytica की जो हम condition कहते हैं कि कि किसी भी एक side के spine से लेकर leg तक जो आपको pain होता है तो cytica में भी यह prescribe की जाती है आठवी condition हम देखे तो chronic respiratory condition जैसे कि बार बार आपके respiratory tract के अंदर susan वगिरा आजानी जैसे कि अस्थमा की जो condition है तो ऐसे condition में यह use की जाती है और sore throat के treatment में कि जब आपके throat के अंदर गले में जब pain होता है और साथो साथ susan होती है तो उस वक्द भी chymoral fort के tablet useful साभित होती है और दसवा condition हम देखे तो जो hemorrhoids के जो condition होती है कि जिसको हम piles कह करेते हैं तो piles के इलाज में जो pain होता है और swelling होती है तो उसको भी treat करेगा यह chymoral fort tablet तब उसके dose के बारे में समझे तो dose अच्छे से समझना जरूरी है आपको तो सबसे पहले आप समझो के patient के condition कैसी है उसके according to dose दिया जाते तो एक condition यह से की patient के अंदर काफी pain है काफी लेता है कि समझो कि आपने यह एक tablet ली है तो यह tablet के बाद यह second tablet कब लोगे तो at least दो tablet के बीच में रहेगा और 72 hours के अंदर आपको यह दो tablet लेनी है तो एक tablet समझो के लिए फिर proper 36 hour हो गए उसके बाद आपने second tablet ले फिर third tablet लेनी है तो फिर से 36 hour का time difference जो होना चाहिए इस त पर जब 72 hours होते है तो 72 hours में patient जो हो at least दो tablet जो हो लेता है कि तीन दिन में दो बार जो हो tablet यह ले सकता है तो यह उसका एक प्रथम dose है second dose हम देखे कि अगर patient के condition ऐसी है कि थोड़ी normal जैसे condition है ज्यादा इतनी severe condition नहीं है mild to moderate condition है तो उस वक्त हर 4 दिन में एक कि जैसी 4 दिन हो लेते है फिर दूसरे 4 दिन के बाद दूसरा tablet ऐसे every 4 days एक tablet जो हो ले सकते है और यह ले जाती है खास कर before meal खाना खाने से पहले तो यह खास समझे ओडी में कभी भी नहीं ले जाती है tablet 72 hours में जो हो आप 2 tablet ले सकते है या फिर हर 4 दिन में एक tablet तो यह खास उसका dose आपको abdominal pain जैसा फिल करते हैं कुछ patients कि उनको stomach के अंदर abdominal pain या फिर bloating जैसा फिल होना कि जैसे gas होता है और जैसे पेट फूल जाता है ऐसे condition कई बार फिल करते हैं यह tablet खाने के बाद कुछ cases के अंदर जो eyes के अंदर क्या आखो का जो हमारा बाग है या फिर cornea का जो बाग है वहाँ पे surgeon कुछ patient महिसूस करते हैं कुछ लोगों के अंदर hypersensitity या फिर allergic reaction हो जाते हैं कि अगर उनको chymoral for tablet के allergy है या फिर proteolytic engine से उनकी उनको allergy है corneal swelling हो सकती है आखों के अंदर फिर stomach के अंदर भी pain हो सकता है जैसे abdominal pain के हमने बाद के सथा stomach pain हो सकता है कुछ cases में diarrhea मनलब की दस्त हो जाते है skin के उपर racist कि अगर किसे को allergy है या फिर hyper sensitivity है यह medication की तो allergy हो जाएंगी skin के उपर racist हो जाएंगी eating होना मनलब की खुजली हो सकती है आपको वहाँ पर कुछ cases में shortness हो जाती है breathing के अंदर की breathing जो है वो काफी short हो जाए और stomach के अंदर indigestion जैसे condition की आपको जो हो heartburn जैसा feel हो सकता है कई बार या फिर indigestion जैसे condition feel हो तो यह सब side effects develop हो contraindications देखिए तो कब यह tablet को use नहीं करनी तो सबसे पहले ऐसे condition कि अगर आपको allergy है कि trypsin या फिर chimotrypsin की आपको allergy है तो यह medication को कभी भी use ना करे या फिर proteolytic enzymes की आपको allergy हो जाती है कि अगर ऐसी past history रही है कि अगर आपको इसी proteolytic enzymes को use करते तो आपको allergy हो जाती इस तरह से नहीं चाहिए second आपको hypersensidity है chimoral की फिर ऐसे patient की जिनको breathing के अंदर already difficulty है तो breathing difficulty वाले patient है और यह tablet आप दोगे तो और जदा breathing difficulty हो सकती कि जिसे उसके side effect की shortness of breathing तो यह खास द्यान रखे चौथा हम देखे तो अगर कोई patient anti-depressants ले रहा है तो anti-depressants medications के साथ chimoral for tablet को prescribe नहीं की जाती फिर अगर कोई patient sleeping pill ले रहा है तो भी उसको यूज नहीं करनी है फिर अगर कोई आप allergic के लिए anti-histamines यूज कर रहे तो भी यूज ना करे और अगर consumes कर रहे आप alcohol या फिर alcohol containing कोई medications यूज कर रहे है तो भी यह tablet को यूज ना करे या फिर अगर यूज करते हैं तो यह सब medication को जो वो stop करें और उसके एक वेक बाद ही या फिर चार-पांच दिन के बाद ही यह medication को लेनी चाहिए अब समझते हैं कि pregnancy में यूज करें या ना करें तो proper caution के साथ यूज की जाते हैं कि अगर आप pregnant है या फिर breastfeeding period के अंदर है तो खास कर एक बार जो gynecologist तो अच्छे से आपको जो वो consult करने चाहिए आपके डॉक्टर को या फिर आपके gynecologist को या फिर physician डॉक्टर को के अगर आप pregnancy के दोरान ये medication यूज करें तो वो proper आपके बेबी की growth हो अगेरा देखेंगे और जरूरत पढ़ने पर ही ये tablets जो प्रिसक्रेब की जाती है वर ना अगर risk है कोई तो ये medication को use नहीं कर दोर कभी भी आप self medication ना करना कि अगर आप pregnant है या फिर pregnancy conceive करने का try कर रहे है तो या फिर breastfeeding period है में है तो ये medication का self medication ना करें एक वार जरूर से आपके physician डॉक्टर या फिर जो आपके gynecologist है उनकी advice के बाद ही आप pregnancy में उसको use कर सकते ह हैं तो ये था special video lecture about the chimoral for tablet तो इसी तरह से अलग-अलग medications के basic use के बारे में सिखें उनके dose, side effect, warning क्या रहेते हैं, contraindications क्या रहेते हैं और वो भी काफी सरल बासा में एक साल तक Pharma Rocks के mobile application पर भी अब आपको ये facility मिल रही है कि जो हमारे lectures होते हैं उनके PDF, PPTs वगेरा एकसेस करे affordable price में Pharma Rocks के mobile application के उपर कि जहाँ पे सिखें अलग-अलग दवाईयों के basic use के बारे में उनका side effects क्या होता है, कैसे उनको use की जाती है properly, तो Pharma Rocks के lectures, उनके PDF वगेरा एकसेस करें अप उपर, ये नमबर वे WhatsApp भी कर सकते हैं, तो link आपको हमने description box के अंदर दे दी है, को Android user, Android app download कर सकते हैं, iPhone user app store से, link description box में मिल जाएगी, so good luck and all the best.